Second Standard, Subject English, Unit 7, उसका Second Lesson. आज हम उसकी Exercise करेंगे Question 4, 5 and 6. Question 4, Write Answer in One Sentence. आपको एक Sentence में Answer लिखना है. First, Who drew a longer line under the first one? पहली जो line बनी हुई थी, उसके अंडर में ऐसे लंबी line किस ने बनाई थी? अब Who means क्या? कौन? तो बिर्बल ने बनाई थी, तो हमने क्या लिख दिया इधर? बिर्बल. Who के बतले हमने क्या लिख दिया है इधर? बिर्बल. फिर पूरा Question में से ये देख के हमको इधर लिखना है. तो क्या लिखा हमने? बिर्बल drew a longer line under the first one. यानि कि पहली जो line बनी हुई थी, उसके अंडर में लंबी सी line बिर्बल ने ड्रो की थी. Where did second, where did Akbar draw a line? अकबर जो थे उन्होंने वो एक line कहा बनाई थी? वेर यानि कि कहा? कहा बनाई थी अकबर ने वो line? तो अकबर drew a line on the floor. फ्लोर यानि कि first. तो अकबर ने वो line floor पर बनाई थी, first पर बनाई थी. तो हमने ये वेर कहा बनाई थी? उसके बदले क्या लिख दिया इधर? फ्लोर है ना? वेर यानि कि कहा पर? तो फ्लोर पर. वो मिन्स कौन? तो बिर्बल वेर मतलब कहा? तो फर्ष पर. फिर उसके बाद है question 5. वो सेड दिस? उसमें फर्ष्ट है. इस लाइन को छोटा बनाओ. किस ने कहा था ऐसा? अकबर ने. तो हमने इधर क्या लिख दिया है? अकबर. फिर उसके बाद question 6 है. Match A with B. इधर हमने क्या लिखा है? A. फिर इधर हमने क्या लिखा है? B. अब A में कुछ दिये हैं जो आपको दिखाय दे रहे हैं. और B में दिया है उसका ER form. ER form मतलब यह जो इधर आगे इधर वाट्स दिये हैं. उनके पीछे ER लगाना. जैसे कि आपकी grammar book में आपको आता है ER लगाना. आता है ना? Grammar की book में आपका एक lesson है. उसमें आपको क्या करना है? Add ER. वह वाला है ना? वैसा ही है. जो word होगा उसका match ER के साथ. जैसे कि इधर short लिखा है. क्या लिखा है? short. तो B में भी हम उसका ढूंडेंगे ER वाला. यानि कि short के पीछे अगर आप ER लगा दो. तो क्या होगा? shorter. तो अब B में ढूंडो shorter कहा है? तो यह रहा. तो हम इसको इसके साथ match करेंगे. तो short उसका क्या हुआ? किसके साथ match किया? short का हमने? shorter के साथ. वैसे ही bright है. तो bright को हम किसके साथ match करेंगे? brighter के साथ. वो कहा है? यह रहा. last में है. है ना? पीछे ER. फिर उसके बाद है dark. dark के पीछे ER लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? darker. तो यह darker के साथ match कर दिया हमने. अब short क्या होता है? छोटा सा. bright एकदम चमकने वाला. dark होता है अंधेरा. फिर है light. तो light के पीछे हम ER लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? lighter. फिर है big. है ना? तो big है. उसके पीछे अगर हम ER लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? bigger. फिर fast. fast के पीछे अगर हम ER लगाएंगे तो क्या बन गया? faster. हो गया ना? तो इस तरीके से यह जो exercise है वो match की है. ER form के साथ उसको हम match करना है. फिर से एक बार जब भी आप question 4 करेंगे तब question में पहला later capital करेंगे. last में question mark. फिर answer जब लिखोगे तब पहला later capital. last में full stop. ओके? फिर question 5. फिर question 6. यह तीन exercise आप अपनी notebook में अच्छी handwriting से complete कीजिएगा. ओके? Thank you students.